Hello my dear students, I Sanjay welcome you once again in this channel and in this video we are going to discuss on very important topic of chapter number 9 that is Mountbatten Plan and Partition of India. India के उस समय के Governor Lord Wawel की जगह पर Governor General Mountbatten बन कर आय थे और 23rd of March 1947 को वो इंडिया के Governor General बने. और आप सभी को पता है कि Cabinet Mission यहाँ पर आया हुआ था, उसने प्लान किया था कि जो British Government है वो हम इंडिया वालों को सौप देंगे. मतलब कि अब इंडिया में इंडियन्स की Government रहेगी तो उसी के लिए Mountbatten यहाँ पर आय था और आपको पता होगा कि जब Assembly में चर्चा चल रही थी Muslim League, Congress और Cabinet Mission के Members के बीच में तो वहाँ पर कुछ disputes हो गए थे जिसके Current League ने यह demand रखी थी कि हमारे लिए हमारा अलग देश चाहिए तो इसके बाद ही Mountbatten इंडिया में आये थे और इंडिया में आने के बाद उन्होंने भारत और पाकिस्तान की border भी fix की थी साथ ही अलग-अलग उनके लिए क्या-कया नियम कानून बनाने थे उस समय उस बारे में चर्चा की जानी थी तो इसी लिए जो British government थी उसने Britain से Mountbatten को पूरा अधिकार देकर यहां पर भेजा था कि जो cabinet mission ने प्लान बनाया है इंडिया के लिए उसको आपको लागू करवाना है उसको आपको सबको संतुष्ट करवाना है और इंडिया में आने के बाद Mountbatten का सबसे बड़ा काम था cabinet plan के अनुसार जो उस समय इंटिम Government बनी थी उसके माध्यम से इंडिया वालों को उनकी Government सोपना है देखिए Congress ने तो बहुत ज़ादा चाहा था कि दो देशों में बटवारा ना हो इंडिया और पाकिस्तान ना बने लेकिन आप सभी को पता है कि जो Muslim League के नेता थे जो जिन्ना थे उनकी हट धर्मिता के कारण ये देश को दो भागों में बाटा गया और जिसके कारण ही Congress को Muslim League की ये बात माननी पड़ी अब आपके लिए सबसे important बात है कि आखिर क्या वजय थी जिसके कारण Congress को, Mountbatten को और उस समय जो powerful leaders थे उन सभी को Muslim League की ये बात माननी पड़ी, partition of India की बात माननी पड़ी The factors which were responsible for partition of India were helplessness of interim government and the Congress, serious communal rights, abstinacy, Muslim League and the British Diplomacy India की उस समय की interim government और British government की helplessness, देश में पहल रहे जवर ज़स्त दंगे फसाद, Muslim League की जिद उनकी हट धर्मिता और सबसे बड़ी बात, British government और Mountbatten की डिप्लोमेसी सबसे पहली योजना सबसे पहला plan Mountbatten ने इंडिया के लिए प्रस्तूत किया, वो ये था कि भारत को दो भागों में विवाजित किया जाएगा, जिसके दोनों पार्ट्स होंगे इंडिया और पाकिस्तान प्लान में ये डिसाइड किया गया कि बेंगॉल, सिंध, असाम, बलुचिस्तान जो मेली बॉर्डर से लगे हुए स्टेट्स थे, उनके बारे में इस पश्ट नीती थी, इनकी बॉर्डर डिसाइड की जा चुकी थी जैसा प्लान माउंट बेटन ने बनाया, कॉंग्रेस ने आराम से उसको एकसेप्ट कर लिया, कंसेंट कर लिया, लेकिन जो विवात की जड़ याने की मुस्लिम लीग थी, वो चाहती थी कि पूरा का पूरा बेंगॉल, असम, नौर्थ, वेस्ट, जो फ्रेंटियर प्रोव लीग को जुखना पड़ा और जैसा माउंट बेटन ने कहा, दोनो ही पार्टीज, कॉंग्रेस और लीग ने उसको एकसेप्ट किया, So my dear students, here we are going to stop this topic, I hope you have liked it and if you liked it, press the like button and don't forget to subscribe our channel, thanks for watching our video.